अगर आपके पास OnePlus Note 2T है या CE2 है कोई भी phone है तो यहाँ पर आप screen pinning की setting कैसे कर सकते हैं और यहाँ पर app pinning की setting कैसे कर सकते हैं कुछ भी तो यहाँ पर ना तो सबसे पहले इसे on करना होता है जाएंगे आप सैटिंग पे और पास्फटें सेक्यरिटी पे क्लिक करेंगे और सिस्टम सेक्यरिटी पे क्लिक करेंगे अब यहाँ पे screen pinning है इसको आप on कर देंगे इसके साथ यह भी on हो जाएगा इसके बाद आप back कर लेंगे अब यह screen pinning होता क्या है कि आप अपना phone किसी और को चलाने के लिए देते हैं किसी partner को या किसी को भी तो यहाँ पे आप किसी भी application को pin करके उसे दे सकते हैं ताकि वो उसी application को चलाए और आपकी screen पे आके फोन में कोई setting ना कर सके कुछ देख ना सके या छेड़ चाड़ ना कर सके ठीक है तो अब यह तो on कर दिया है अब आप सोचों के लगेगा कैसे तो लगाने के लिए न देखो आप अगर चाहे फोटोस पर लगाते हो या कोई भी application पर लगाते हो तो पहले आप उसे on कर लो अब यह आपकी पिन हो चुकी है अब देखने को मिल जाएगा आपको और आप फोन अपना किसी को भी दे सकते हैं देख सकते हैं कि यहां पर आप कुछ भी कर सकते हैं लेकिन यहां पर आप चाहो कि मैं बैक करके home screen पर चला जाओं तो home screen पर आप डारेक्ट नहीं जा सकते नहीं कोई अप्लिकेशन खोल पा रहे हो देख सकते हैं तीनों बटन काम करने बंद कर चुके हैं अब कई लोगों को यह प्रॉब्लम लगती है लेकिन यह सेफ्टी के लिए होता है तो अब आप यहां पे इन बटन को कैसे बैक बैक कर सकते हैं यानि कि home screen पर कैसे जा सकते हैं एप पिनिंग रिमूफ करने के लिए आपको क्या करना है बैक और यह रिसेंट दोनों बटन को एक साथ हैसे टच करना है और अपना फोन का जो लॉक है वो लॉक एंटर करेंगे लॉक एंटर करने के बाद इस टैप से ऑप्शन आएगा अब यहां पे आप चाहे बैक क करें सारे बटन आपके काम करने स्टार्ट कर देंगे तो इस टैप से आप यहां पर स्क्रीन पिनिंग लगा सकते हैं हटा सकते हैं चले मिलते हैं आपको एक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार